Welcome to Study Cloud. Current affair series में सेट फोर है ये। शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन 2024 के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और बताइए कौन सा कथन इसमें सत्य है। पहला स्टेटमेंट है, यह नीदरलैंड के रोटरडैम में आयोजित किया गया। दूसरा, भारत अपने उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए इस सम्मेलन का उपयोग एक मंच के रूप में किया। भारत का लक्ष्य 2030 तक पाँच मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन करने की क्षमता हासिल करना है। तो इसमें कौन कौन से कथन है जो सही है? पहला और दूसरा, ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। पहला स्टेटमेंट सही है और दूसरा भी स्टेटमेंट सही है। भारत अपने उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए इस सम्मेलन का उपयोग एक मंच के रूप में किया। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। विश्व वन्य जीव अपराध रिपोर्ट 2024 के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और सत्य कथन की पहचान करिए। इसे जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन द्वारा जारी किया जाता है। गलत है ये। वर्ष 2015 से 2021 के दौरान वैश्विक अवैध वन्यजीव व्यापार से गैंडे और देवदार में सबसे अधिक प्रभावित पशु और वनस्पति प्रजातियां थीं। ये सही है, केवल दो हमारा जो स्टेटमेंट है वो सही है। फॉर्म सेवेंटी सी, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है मतदान केंद्र पर दर्ज मतों के लेखा जोखा से। हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां देश बना है? सौवां बना है पराग्वे और निन्यानवेवां देश कौन सा बना है? ये बना है स्पेन। एक राष्ट्र एक हवाई क्षेत्र के विचार के साथ भारत ने नागपुर में प्रोजेक्ट ईशान शुरू किया। ईशान का पूर्ण विस्तार क्या है? इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है Indian single sky harmonised air traffic management. Paris 2024 Olympic के शुभंकर का नाम क्या है? मैस्कॉट का नाम क्या है? इसका नाम है फ्रीज। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। देश का पहला एआई आधारित सरकारी टीवी चैनल डीडी न्यूज़ बनने जा रहा है और एआई पर आधारित एआई क्रिश और एआई भूमि समाचार एंकर है। इसमें बताना है, दो स्टेटमेंट दिए हैं, कौन सा स्टेटमेंट है जो सही है? तो इसमें केवल दूसरा जो है वो सही है, डीडी न्यूज़ वाला गलत है। निम्न में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने ध्रुवीय क्षेत्र के अध्ययन के लिए प्री फायर नामक मिशन लॉन्च किया है? ये किया गया नासा के द्वारा। ड्रोन दीदी योजना किस मंत्रालय की पहल है? कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। सेला सुरंग के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए। ये दुनिया की सबसे लंबी दो लेन सुरंग है जो तेरह हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई पर है। इसका निर्माण बीआरओ के द्वारा पीर पंजाल श्रेणी में किया गया। अब बताना है कौन सा इसमें से कथन है जो सही है। केवल पहला कथन जो है कि ये टू लेन है, सुरंग है जो तेरह हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई पर है, ये सही है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है, बीआरओ के द्वारा पीर पंजाल श्रेणी में नहीं किया गया इसका निर्माण।
सतहत्तरवें कांस फ़िल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी? इनका नाम है Anasuya Sengupta. India Ports Global Limited IPGL Iran के चाबहार बंदरगाह पर कौन सा टर्मिनल संचालित करेगा? ये करेगा शाहिद बेहेश्टी टर्मिनल। अंटार्कटिक संधि प्रणाली में भारत की स्थिति क्या है? इसमें भारत की स्थिति क्या है? मताधिकार के साथ परामर्शदात्री पार्टी के रूप में। निम्न कथनों पर विचार करें। कोयला मंत्रालय ने छत्तीसगढ़ में भूमिगत कोयला गैसीकरण के लिए भारत के पहली पायलट प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया। इस कार्य के लिए ईस्टर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड ने, लिमिटेड को नेतृत्व सौंपा गया है। अब बताना है कि कौन सा कथन इसमें सत्य है। तो केवल दूसरा स्टेटमेंट जो है, ईस्टर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड को इसका नेतृत्व सौंपा गया, ये सही ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। कार टी सेल थेरेपी निम्न में से किस प्रकार का नया रूप है? ये है सेलुलर इम्यूनोथेरेपी। मिलान दिए गए हैं सूची वन, सूची टू, इनका सही मिलान करना है। टोलैम, इसका सही मिलान क्या होगा? वियतनाम के राष्ट्रपति जॉन स्लेवेन, ये होंगे अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के उपाध्यक्ष। पहला का तीसरा, दूसरा का पहला। लुइस अबिनादर, लुइस अबिनादर हैं डोमिनिकन रिपब्लिकन के राष्ट्रपति, डोमिनिकन रिपब्लिक के राष्ट्रपति। और आंड्रेई बेलोसाउ, ये रूस के रक्षा मंत्री। तो ऑप्शन जो है हमारा सी सही उत्तर है। हाल ही में किस देश के द्वारा दुनिया के पहले सिक्स जी डिवाइस का प्रोटोटाइप पेश किया गया है? ये किया गया जापान के द्वारा। निम्न कथनों पर विचार करिए। लद्दाख में उल्लास कार्यक्रम के तहत युवाओं का रोजगार के लिए प्रशिक्षण दिया जा रहा है। उल्लास केंद्रीय कौशल विकास तथा उद्यमिता मंत्रालय की एक पहल है। बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही है। ना ही पहला ना ही दूसरा, दोनों स्टेटमेंट गलत है, इसलिए ऑप्शन डी सही है। सतहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा का कहाँ आयोजन हुआ? इसका आयोजन हुआ जेनेवा में। हाल ही में खबरों में रहा भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र आई फोर सी किस मंत्रालय के तहत संचालित होता है? गृह मंत्रालय के तहत। देश का सबसे बड़ा कौशल कार्यक्रम इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता 2024 हाल ही में किस स्थान पर शुरू हुआ? ये शुरू हुआ नई दिल्ली में। एन ओ ए ए द्वारा जारी एक हालिया रिपोर्ट के अनुसार पिछले वर्ष विश्व की कितनी प्रतिशत प्रवाल भित्तियाँ विरंजित हुई हैं? कितनी प्रतिशत हुई हैं? सिक्सटी परसेंट, साठ प्रतिशत। हाल ही में खबरों में रहा डायसन स्फीयर, ये क्या है? डायसन स्फीयर क्या है? डायसन स्फीयर एक तारे की ऊर्जा का दोहन करने के लिए एक काल्पनिक इंजीनियरिंग परियोजना है।
फ़ोन पे हाल ही में किस देश में यूपीआई सेवाएँ शुरू करेगा? श्रीलंका में। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 हाल ही में किस संगठन के द्वारा जारी किया गया? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। हाल ही में किस यूरोपीय देश ने फिलिस्तीन फिलिस्तीन को देश का दर्जा दिया है? ये दिया गया नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन के द्वारा। हाल ही में किस संस्थान ने उत्तर भारत में वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य प्रभाव पर एक शोध रिपोर्ट प्रस्तुत की है? आईआईटी जोधपुर ने। NASA ISRO synthetic aperture radar, NISAR. NISAR उपग्रह के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करिए। निसार पृथ्वी की सतह का निरीक्षण करने के लिए दोहरी आवृत्तियों का उपयोग करने वाला पहला रडार इमेजिंग उपग्रह होगा। निसार हर बारह दिनों में पूरी पृथ्वी को कवर करेगा। उपग्रह का S band synthetic aperture radar SAR वनस्पति, बर्फ़ और मिट्टी के माध्यम से गहराई में प्रवेश करने में सक्षम है ताकि सतह के परिवर्तनों और आंदोलनों की छवियों को कैप्चर किया जा सके। बताना है इनमें से एक दो तीन में से कौन से कथन है जो कि सही है। तो इसमें केवल दो स्टेटमेंट जो है वो सही है। कौन कौन से हैं वो दोनों? पहला और दूसरा, ये दोनों सत्य हैं। निसार पृथ्वी की सतह का निरीक्षण करने के लिए दोहरी आवृत्ति वाला उपयोग करने वाला पहला रडार इमेजिंग उपग्रह है। एल और एस दो टाइप के फ्रीक्वेंसीज हैं। और तीसरा जो है उपग्रह का S band synthetic aperture radar वनस्पति बर्फ़ और मिट्टी के माध्यम से गहराई में प्रवेश करने में सक्षम है ताकि सतह के परिवर्तनों और आंदोलनों की छवियों को कैप्चर किया जा सके। ये एस बैंड नहीं, एल बैंड है, इसलिए तीसरा स्टेटमेंट गलत है। तो हमारा एक और दो जो सही है, केवल दो स्टेटमेंट इसमें सही है। निम्न में से कौन सा 75 बाई 25 पहल का लक्ष्य है? इनमें से 2025 तक उच्च रक्तचाप और मधुमेह से पीड़ित 75 मिलियन व्यक्तियों की जांच करना और उन्हें मानक देखभाल प्रदान करना। हाल ही में किस राज्य ने राज्य में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री संतुष्ट मोइना एम एम एन एम योजना शुरू की है? ये किया गया असम के द्वारा। हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर विजय पाने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन बनी है? ये बनी है ज्योति रात्रे। हाल ही में किस मंत्रालय ने स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के तहत सफाई अपनाओ बीमार भगाओ ये पहल शुरू की है? ये शुरुआत की गई है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा क्रिप्टो माइनिंग ऑपरेशंस स्थापित करने की घोषणा की गई है? भूटान के द्वारा। हाल ही में समाचारों में रहा उजानी बांध किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। हाल ही में कौन सा हवाई अड्डा ज़ीरो वेस्ट टू लैंडफिल सम्मान प्राप्त करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बनकर इतिहास रच दिया है? कौन सा हवाई अड्डा है? तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। खबरों में रहा ग्रह संरेखण, ये क्या है? यह एक शब्द है जिसका उपयोग सौरमंडल में ग्रहों की स्थिति का वर्णन करने के लिए किया जाता है।
हाल ही में किस देश ने A S M P A supersonic cruise missile का सफल परीक्षण किया है? किया गया फ्रांस के द्वारा। हाल ही में दुनिया का पहला 100 प्रतिशत बायोडिग्रेडेबल पेन, नोट पेन, किस देश में लॉन्च किया गया? इसका लॉन्च किया गया भारत में। हाल ही में खबरों में रहा ग्लिशे ट्वेल्व बी, ये क्या है? ग्लिशे ट्वेल्व बी पृथ्वी के आकार का एक बाह्य ग्रह है। 2024 एशियाई जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्ट कौन बनी है? दीपा कर्माकर। हाल ही में भूस्खलन के कारण खबरों में रहा माउंट मुंगालो किस देश में ये स्थित है? पपुआ न्यू गिनी। हाल ही में गीतानास नौसेदा को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में पुनः चुना गया? लिथुआनिया के राष्ट्रपति के रूप में। नेक्स्ट है, हाल ही में खबरों में रहा कैंपी फ्लेग्रेई एक सक्रिय ज्वालामुखी है, ये किस देश में स्थित है? इटली में। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने हाल ही में किस राज्य में नवपाषाण युग की चट्टान चट्टान नक्काशी की खोज की है? ये किया गया गोवा में। खबरों में रहा प्रवाह पोर्टल किस संस्था द्वारा लॉन्च किया गया है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीआई के द्वारा। हाल ही में किस भारतीय शांति सैनिक को 2023 के लिए संयुक्त राष्ट्र सैन्य लिंग अधिवक्ता का पुरस्कार मिला है? पुरस्कार मिला है राधिका सेन को। हाल ही में खबरों में रहे Rudram two, Rudra M two हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल किस संगठन के द्वारा विकसित की गई है? डीआरडीओ के द्वारा। हाल ही में खबरों में रहा के नाइन वज्र क्या है? स्वचालित तोपखाना प्रणाली। डीआरडीओ के द्वारा हाल ही में परीक्षण किए गए स्मार्ट प्रणाली का फुल फॉर्म क्या है? Supersonic missile assisted release of torpedo. रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? समीर वी कामत। तो ये सेट फोर था। नेक्स्ट वीडियो में सेट फाइव देखेंगे। Thanks for watching, keep supporting Study Cloud.